हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब। आज आपके सामने ये स्क्रीन पर क्या दिखाई दे रहा है, ये इतना इम्पोर्टेंट पार्ट है। बांझपन की समस्या सारी इसी पार्ट्स के द्वारा होती है। इसकी बारीकियां लोगों को नहीं पता। लोग एआई करते हैं, लोगों को नहीं पता कि नॉर्मल यूट्रस बाहर कैसी दिखाई देती है। तो आज नॉर्मल यूट्रस मैं आपके सामने लेकर आया हूँ कि यूट्रस के कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं, हॉर्न्स कैसे दिखाई देते हैं, फैलोपियन ट्यूब क्या होती है, ओवरी क्या होती है, ये सारी चीज़ आज आप देखेंगे। उससे पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें। आपको यूट्रस की जानकारी होना बेहद ज़रूरी है, पीढ़ी के लिए और एआई के लिए और इनफर्टिलिटी के लिए, बांझपन के लिए। अब आपके सामने पूरा डेमोन्स्ट्रेशन एक एक करके अब आप देखिए।
एक बेहद बेहतरीन लाइव डेमोन्स्ट्रेशन लेकर आया हूँ। बहुत लोग की डिमांड थी कि किस तरीके से कैसी यूट्रस होती है, सर हमें लाइव यूट्रस दिखाइए। तो लाइव यूट्रस आज मैं दिखाने जा रहा हूँ कि लाइव यूट्रस कैसी होती है और कौन-कौन से पार्ट्स यूट्रस के होते हैं। और ये बफेलो की, हीफर्स की यूट्रस है जो मैंने आप लोग के लिए सेलेक्ट किया है कि मैं आप लोग को दिखाऊं। दिखाने का मकसद ये है कि ये गन कैसे पास करते हैं, कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं, कहाँ पर बच्चा मेंटेन होता है, इसकी कौन-कौन सी लेयर।
तीन पार्ट होते हैं। ये बॉडी ऑफ यूट्रस है, ये सर्विक्स है, पाँच से छः इंच की होती है ये। ये यहाँ पर ये जो पार्ट है, ये जो हिस्सा है, ये सर्विक्स कहलाता है। ये इसके अंदर से हम गन पास करते हैं। इस हिस्से का नाम है सर्विक्स। ये लास्ट पार्ट है सर्विक्स। यहीं से हम लगा के गन पास करते हैं और धीरे धीरे गन पास करते चले जाते हैं। पहला हिस्सा सर्विक्स हो गया, दूसरा हो गया ये बॉडी ऑफ यूट्रस, और तीसरा ये हॉर्न है। राइट हॉर्न राइट तरफ और लेफ्ट हॉर्न लेफ्ट तरफ। ठीक इसी तरीके से आपको ये पेल्विक रीजन में, पेल्विक कैविटी में ये यूट्रस मिलती है। हम इसको पकड़ के इस तरीके से पकड़ के ऐसे पकड़ के हम इसको आगे बढ़ते हैं और दोनों हॉर्न को हम इस इधर और इधर को देखते हैं। अगर ये दोनों हॉर्न एक बराबर
तो नॉन प्रेग्नेंट है और दोनों हॉर्न एक बड़ा और एक छोटा है तो ये प्रेगनेंसी होती है। के साथ क्या है ये देखिए, ये ओवरी है, राइट ओवरी है ये, ये this one is right ovary, ये राइट ओवरी है और इस ओवरी से ये फैलोपियन ट्यूब ये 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 यहाँ आके जुड़ती है। एक ये नली है, फनल टाइप स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रही होगी। ये ओवरी से ऐसे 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 यहाँ जुड़ती है। राइट ओवरी के साथ ये फनल जुड़ती है और इधर हम आ गए तो इधर की साइड में ये ओवरी है लेफ्ट ओवरी और लेफ्ट ओवरी के साथ ये नली जिसको फेलोपियन ट्यूब कहते हैं हम, ये फेलोपियन ट्यूब, ये फेलो, तो यहाँ से जो ओवा निकलता है, जो अंडा निकलता है, इस नली के माध्यम से इसके अंदर आता है और जो जाइगोट बनता है, जो इम्प्लांटेशन बच्चे का होता है, वो पर, वो यहाँ पर इन नली के बीच में होता है। तो हम जब सीमन डालते हैं तो यहाँ से गन पास करते हैं और गन पास करके यहाँ पर छोड़ते हैं, चाहे लेफ्ट को सीमन चला जाए चाहे राइट को चला जाए, ओवुलेशन चाहे लेफ्ट को हो या राइट को, दोनों चीज़ों को हम कवर करते हैं। तो ये नॉर्मल यूट्रस है और यूट्रस में कितने पार्ट होते हैं ये सारी चीज़ें हमने आपको बताई। ये यहाँ से गन को पास करते चले जाते हैं और अब हम आपको अंदर से इसको दिखाएंगे कि किस टाइप से ये यूट्रस दिखाई देती है। ये देख रहे हैं आप, ये है, अगर ये हार्ड है, अगर ये राइट वाला हॉर्न हार्ड है और ये भी दोनों हार्ड हैं, तो आप ये मान के चलिए कि ये नॉन प्रेग्नेंट है, गाभिन नहीं है। ये गर्भाशय है, यूट्रस का मतलब गर्भाशय है, बच्चेदानी जिसके अंदर बच्चा मिलता है। ये तीन लेयर से मिलकर बनता है, अंदर से बाहर की तरफ एंडोमेट्रियम, मायोमेट्रियम और एपीमेट्रियम। अंदर की लेयर जो होती है उसी से जाइगोट बनता है, उसी से प्लेसेंटा बनता है, वही चिपकती है जिसको एंडोमेट्रियम कहते हैं। बीच वाली जो होती है उसका काम है वो मसल से बनी होती है। जब बच्चा बाहर फेंका जाता है, बच्चे को जब बाहर लाया जाता है, तो उसका काम है बच्चे को बाहर लाना। और पेरीमेट्रियम का काम है जब लिगामेंट है जिससे बच्चेदानी रुकती है उसको जोड़ के रखती है। ये तीनों के काम अलग-अलग हैं। तीन लेयर से बच्चेदानी बनती है, अंदर से बाहर इंडोमेट्रियम, मायोमेट्रियम और पेरीमेट्रियम। ये चीज़ें बहुत कम आपको यूट्यूब पे देखने मिलेंगी। ये लाइव वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ कि ताकि जो बच्चे, नए बच्चे हैं वो बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं कि यूट्रस कैसी है। ये पूरी तरीके से आप ऐसे पकड़ते हैं, ऐसे जाते हैं। अब इसको मैं हाथ में लेके आपको दिखा रहा हूँ। ये, ये देखिए, हाथ में ली, हाथ से हमने यूट्रस को पकड़ा, होल्ड किया, ऐसे होल्ड करते हैं। और जो बेस्ट तरीका है यही कर, पी, डायग्नोसिस करने का, वो बेस्ट तरीका मैं आपको बता दूं। मैं जैसे बच्चों को सिखाता हूं, मैं बताता हूं। आमतौर से लोग ऐसे अप्रोच करते हैं, मैंने इसको नया डेवलप किया है। मैंने इसको अप्रोच करने का तरीका ये ऐसे जाके ऐसे करके ऐसे करके इसको ये अंदर ऐसे लटके रहते हैं, ये यहाँ पर होल्ड रहता है। मैं कहता हूँ बच्चों से ऐसे जाइए और ऐसे करके उठाइए। जब ऐसे उठाएंगे तो आपको दोनों हॉर्न फील होंगे, इधर का भी हॉर्न फील होगा, इधर का भी हॉर्न फील होगा। और जब ऐसे टक टक करेंगे इसके अंदर तो इसके अंदर फीटस भी फील होगी। तो ये सारी चीज़ें, ये, ये, ये अलग-अलग हॉर्न होते हैं। लोगों को पता नहीं था बच्चों को कि हॉर्न कैसे होते हैं। ये दोनों हॉर्न है, ये राइट हॉर्न है, ये मूवेबल होता है, ये सब में चल सकता है। ये लेफ्ट हॉर्न है, ये पता चलता है। ये इसकी ओवरी यहाँ लटकी है, इसको हम फील कर सकते हैं। ये फैलोपियन ट्यूब है, इसको हम फील कर सकते हैं। ये राइट ओवरी है, इसको हम फील कर सकते हैं। ये फैलोपियन ट्यूब है, इसको हम कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर जुड़ी रहती है, लास्ट में ही जुड़ा रहता है फैलोपियन ट्यूब, यहाँ पर लास्ट में हॉर्न के आखिरी पार्ट में ये जुड़ी रहती है यहाँ पर, ताकि यहाँ से ये यहाँ से जुड़ी रहती है, यहाँ से ओवा निकलता है और यहाँ से चलते चलते यहाँ पर आ जाता है। तो ये पूरी तरीके से यूट्रस हमने दिखाई आपको। अगला एपिसोड, अगली वीडियो हम बनाएंगे तो किस तरीके से इसमें गन पास करते हैं ये हम दिखाएंगे कि गन पास करने का जो तरीका है ये कैसे गन पास करेंगे और यहाँ किस तरीके से गन को आएगा, ये अगली वीडियो में हम आपको दिखाएंगे। पूरी तरीके से आपको हम यूट्रस के बारे में बताएंगे, यूट्रस के बारे में बता भी चुके हैं, आगे फिर बताएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you, धन्यवाद।